नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि माता बंगला मुखी कैसे प्रगाठ हुई थी और क्यों प्रगाठ हुई थी लेकिन उससे पहले आप हमाई चैनल को सब्सक्राइब जरू करें जिससे आने वाले वीडियो को से मैं आपको जानतारी मिलती रहें सब्सकार अगनी को देखकर कीड़े वकोड़े भस्म हो जाते हैं उसी तरीके देवी के भक्तगड़ों के सत्रुभीन नष्ट हो जाते हैं कहते हैं सत्यूग में एक बार एक राच्छास्त के दौरा एक बहुत विसालतम संसार को नष्ट करने वाला तूफान उत्पन किया होने लगी थी तब सभी देवताओं को अतन्त चिंता हुई और वह इस चिंता को लेकर भगवान बिश्ट के समीब गए तब भगवान बिश्ट ने हैद्रा सारवार के किनारे महा देवी तिपर सुनरी को प्रसंद करने के लिए एक दिव यग तता घोर तपश्या की उस त हैते हैं कि देवी की पूजा युद में विजय हेट की जाती है तथा सतुर नास के लिए देवी बंगला मुखी की साधना की जाती है महा मारत के युद के दर्वान भी भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन ने माता बंगला मुखी की पूजा की थी माता बंगला मुखी ने अर्जुन को वर दिया था कि मैं उस युद्ध में तुम्हारा साथ दूंगी तस पसाद माता की कृपा से अर्जुन महामारत का युद्ध जीत पाये थे दोस्तो माता बंगना मुखी आज भी अत्यन्त सिद्ध देवी मानी जाती है कहते हैं कि यह तंत्र विद्याय तथा समस्त प्रकाज के सिच्छा पूर्ति करने वाली देवी के रूप में आज भी कल्यों में पूजी जाती है दन्वार दोस्तों बने रहे हैं दिव डिर्श चिर्जात देख तेरा है रोज चैनल करीबरे वीडियो और अभी हमाई चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हैं